क्या diabetes के मरीज पाइनएप्पल खा सकते हैं? पाइनएप्पल का मतलब है अनानास। तो जानेंगे इस वीडियो में, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर अनुपम घोष है, मैं एक diabetes coach हूँ और एक फिटनेस न्यूट्रिशन स्पेशलिस्ट। तो गाइस, किसी ने मेरे से पूछा है कि क्या diabetes में अनानास खा सकते हैं। आप देख सकते हैं मेरे पास एक अनानास है, इसका मतलब है मैं भी अनानास खाता हूं। तो जानते हैं आज इस वीडियो में कि क्या diabetes के मरीज अनानास खा सकते हैं। तो इसको जानने के पहले सबसे पहले आपको जानना बहुत ज़रूरी है कि इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स क्या है। तो गाइस, इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स तकरीबन छियासठ से लेके सत्तर तक का हो सकता है और सौ ग्राम में आपको तेरह ग्राम के आसपास आपको कार्बोहाइड्रेट मिलेगा। तो ग्लाइसेमिक इंडेक्स और कार्बोहाइड्रेट कंटेंट पर सौ ग्राम जानना बहुत ज़रूरी है। तो अभी आप लोग जान गए कि इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स जो है वो छियासठ से सत्तर तक हो सकता है, जो कि मीडियम रेंज में आता है, मीडियम हायर रेंज में आता है। इसका मतलब है कि अगर मीडियम रेंज में कोई ग्लाइसेमिक इंडेक्स आता है तो वो आपके शुगर लेवल को आ, बढ़ा सकता है। लेकिन ग्लाइसेमिक इंडेक्स ही सब कुछ नहीं होता है, हमें ग्लाइसेमिक लोड जानना बहुत ज़रूरी है। तो इसमें कार्बोहाइड्रेट सौ ग्राम में तकरीबन तेरह के आसपास है। तो अगर मैं इसका ग्लाइसेमिक लोड कैलकुलेट करूं तो वो तकरीबन नौ के आसपास आएगा। तो अनानास का ग्लाइसेमिक लोड सौ ग्राम में तकरीबन नौ है, जो कि लो कह सकते हैं आप। लेकिन अगर मैं इसको कंपेयर करूं एक सेब से, तो सेब का ग्लाइसेमिक लोड साढ़े चार पाँच के आसपास होता है। तो इसका मतलब है कि इसका ग्लाइसेमिक लोड सेब से दुगना है। तो कहने का मतलब है कि अगर आप अपने डाइट में सौ ग्राम सेब खा सकते हैं तो आप अनानास को भी शामिल कर सकते हैं, लेकिन इसका पोर्शन साइज आपको ध्यान रखना पड़ेगा। आपको सिर्फ और सिर्फ पचास ग्राम लेना पड़ेगा, क्योंकि पचास ग्राम का अनानास और सौ ग्राम का सेब जो है वो तकरीबन इक्विवेलेंट है। तो अगर आप दो सौ ग्राम सेब खाते हैं तो आप इसका सौ ग्राम आप ले सकते हैं। तो इसीलिए गाइस, ग्लाइसेमिक लोड जानना बहुत ज़रूरी है। और जब ग्लाइसेमिक लोड के बारे में जब आप जानेंगे तो आप कोई भी चीज़ खा सकते हैं। और ग्लाइसेमिक लोड किस पे डिपेंड करता है? ग्लाइसेमिक लोड डिपेंड करता है आपके पोर्शन पे। तो इसीलिए पोर्शन साइज कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है। आप कुछ भी चीज़ जो है बहुत ज़्यादा नहीं खा सकते। और कुछ लोग ये कहता है कि ये मीठा है तो जितना भी मीठा फल खा लो आपका diabetes ठीक हो जाएगा, वो भी गलत है। और बहुत सारे लोग ऐसे हैं वो कहते हैं कि अनानास बहुत मीठा है तो इसलिए आपको नहीं खाना चाहिए, वो भी गलत है। आप कोई भी चीज़ खा सकते हैं, लेकिन आपको उसकी ग्लाइसेमिक लोड पता होना चाहिए। और जब आप ग्लाइसेमिक लोड जानेंगे तो आप कोई भी चीज़ खा सकते हैं, चाहे वो फल हो, सब्जी हो या कुछ भी और चीज़ हो, बिल्कुल खा सकते हैं। लेकिन आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा कि पूरे दिन में आपको ग्लाइसेमिक लोड जो है वो पच्चीस के आसपास रखना पड़ेगा। अगर आप एक सीडेंटरी लाइफ जीते हैं, आपका उतना फिजिकल एक्टिविटी नहीं है, तो पच्चीस के नीचे अगर आप ग्लाइसेमिक लोड रखेंगे तो आप कोई भी चीज़ खा सकते हैं, चाहे वो आइसक्रीम हो, चाहे डोनट हो, पिज़्ज़ा हो, पास्ता हो, कुछ भी चीज़ आप खा सकते हैं। तो गाइज ये ध्यान रखना है, अगर आपको diabetes रिवर्स करना है तो आपका ग्लाइसेमिक लोड पच्चीस के नीचे रखना पड़ेगा, नहीं तो आप diabetes रिवर्स नहीं कर सकते। लेकिन अगर आपको diabetes है इसका मतलब है कि आप कुछ भी नहीं खा सकते, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप कोई भी चीज़ खा सकते हैं और अनानास भी खा सकते हैं। तो गाइज इस वीडियो को ज़रूर शेयर करिए, क्योंकि बहुत सारे लोगों में ये कन्फ्यूजन है कि क्या वो अनानास खा सकते हैं अगर उनको diabetes है। लोग खाना छोड़ दिया है, अनानास खाना छोड़ दिया है क्योंकि लगता है उनको बहुत ज़्यादा मीठा है। हाँ बिल्कुल मीठा है, इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स भी हाई है, इसका ग्लाइसेमिक लोड भी थोड़ा सा हायर साइड में अगर मैं सेब के साथ कंपेयर करूँ, लेकिन उसके बावजूद भी आप अनानास को भी खा सकते हैं और खाना भी चाहिए, क्योंकि अनानास में विटामिन ए मिलता है, विटामिन बी मिलता है, विटामिन सी मिलता है, तो बहुत सारे विटामिन्स और साथ ही साथ मिनरल्स भी मिलता है। इसमें अच्छा खासा आपको पोटेशियम मिल जाएगा, आपको मैग्नीशियम मिल जाएगा, जो कि आपके diabetes रिवर्सल में मदद करेगा। तो गाइस सिर्फ कार्बोहाइड्रेट ही सब कुछ नहीं होता है, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है आपके शरीर के लिए। तो इसलिए इसको आप बिल्कुल खाइए, एक लिमिटेड अमाउंट में खाइए, उससे आपको बहुत सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स भी मिल जाएंगे और आपका सेहत के लिए बहुत अच्छा रहेगा। तो गाइज इसको ज़रूर खाइए अगर आपको diabetes है, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने आपको बता दिया, फॉर्मूला बता दिया कैसे आप खा सकते हैं। ग्लाइसेमिक लोड जो है आपका पच्चीस के नीचे होना चाहिए, तो आप अनानास भी खा सकते हैं। तो गाइज इस वीडियो को ज़रूर शेयर करिए। तो गाइज अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो एक लाइक कर देना और अगर चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलूंगा आप लोगों से एक नए वीडियो के साथ। तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। तो गाइज अभी मैंने एक ऐप लॉन्च किया है, तो आप उस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएंगे। जब आप उस ऐप को डाउनलोड करेंगे तो उसमें बहुत सारे आपको प्लान्स दिखेगा। आपको वेट लॉस का प्लान दिखेगा, आपको वेट गेन का प्लान दिखेगा, आपको diabetes रिवर्सल का प्लान दिखेगा। तो अगर आप लोग मेरा कोचिंग लेना चाहते हैं वेट लॉस के लिए, वेट गेन के लिए, diabetes रिवर्सल के लिए, तो आप उस ऐप से जाके कोई भी प्रोग्राम ज्वाइन कर सकते हैं।